ये कहानी आपके जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने इसको पूरा सुन लिया तो आप लाइफ की वो चीज़ हासिल कर लोगे शायद आप सोच भी नहीं सकते। दोस्तों, कहानी के अंत में आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, शायद आपको यकीन नहीं होगा तो सुनकर देखिए। दोस्तों, कहानी को सुनने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि हर व्यक्ति जो इस वीडियो को क्लिक किया है वो पूरा जरूर देखे। दोस्तों, शुरू करते हैं। एक बच्चा होता है, बहुत छोटा बच्चा, जिसकी एज सिर्फ पाँच से सात साल होती है और उसके पेरेंट्स, उसके माता पिता, बस तीन लोग ही उसकी फैमिली में थे। बहुत गरीब थे वो लोग। एक दिन उसके गांव में एक मेला पड़ता है और वह मेला घूमने जाता है। मेला घूमने के बाद वह एक दुकान पर रुकता है अपने माता पिता के साथ और बोलता है, सामने एक खिलौना रखा होता है, अपने माता पिता से बोलता है, पापा मुझे वह खिलौना चाहिए। उसके पापा पास इतने पैसे नहीं होते हैं और वह खिलौना लेने की जिद कर देता है और बोलता है, पापा मुझे वही खिलौना चाहिए। पापा उसको कई बहाने बनाते हैं कि नहीं बेटा ये खिलौना अच्छा नहीं है, जल्दी टूट जाएगा, बेकार है खिलौना, कई गंदे कमेंट्स करते हैं। लेकिन वो बच्चा नहीं मानता है और कहता नहीं पापा मुझे वो खिलौना चाहिए। पापा बोलते हैं बेटा मैं खिलौना इससे अच्छा खिलौना ला दूंगा, लेकिन कल। लेकिन वो बच्चा वही खिलौना लेने की जिद में रहता है और कहता है पापा मुझे वही खिलौना चाहिए और अभी के अभी चाहिए। उसके माता पिता कहते हैं ठीक है। उसकी जिद के कारण उसके माता पिता उस वो खिलौना लेकर दे देते हैं। तो उस बच्चे ने वो खिलौना क्यों हासिल कर लिया? क्योंकि उसके मन में जिद आ गई थी। उसके मन में वहीं पर वो सपना क्रिएट हो गया था कि मैं उस खिलौने से खेल रहा हूं। उसके मन में वहीं पर एम तैयार हो गया था कि वो मैं चीज पा चुका हूं। उसने अपने माता पिता से जिद मचाई कि नहीं मुझे वो खिलौना चाहिए। उसके माता पिता ने उसकी जिद के आगे घुटने टेक दिए। ऐसे जिद मचाई थी नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने अपनी लाइफ से, अपनी जिंदगी से कि नहीं मुझे एक्टर बनना है। अपने चौदह साल पूरे गुजार दिए एक्टिंग साबित करने के लिए। आज वो एक्टर नहीं मच बना, आज वो एक्टर है। आज उसने भी जिद मचाई थी अपने आप से। आज विराट कोहली की बात करते हैं, विराट कोहली ने भी आज जिद मचाई थी कि मुझे क्रिकेटर बनना है। क्या वो क्रिकेटर नहीं बने? महेंद्र सिंह धोनी ने भी जिद मचाई थी कि नहीं अगर मैं सरकारी नौकरी छोड़ दूंगा तो शायद मैं क्रिकेटर ना बन जाऊं, लेकिन एक जिद के कारण वो आज इतिहास के रचने के काबिल हैं, इतिहास कई रच चुके हैं। दोस्तों, नेल्सन मंडेला ने अगर जिद नहीं मचाई होती कि मुझे समाज सेवी बनना है, कुछ समाज के लिए करना है, तो आज वो समाज सेवी नहीं होते। महात्मा गांधी, उन्होंने जिद मचाई थी कि मुझे देश को आज़ाद कराना है, आज़ाद करा दिया। दोस्तों, ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ आप लोगों को ये कहानी बताना नहीं था। दोस्तों, आप लोगों को एक जिद ठानो और जो आपके सपने हैं, जो आपका एम है, उसको पा लो और एक जिद के कारण रच दो इतिहास। दोस्तों, मैं इसी तरह के motivational वीडियोस अपने चैनल पर लाता रहता हूं। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।